हे गुड इवनिंग एवरीवन और स्वागत है आप सबका मेरे एक और नए व्लॉग में। और आज का जो व्लॉग है, बहुत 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 लेट स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। इसके पीछे भी एक रीजन था, जैसा कि आपको भी पता है कि मैं 20 या फिर 22 दिनों के लिए एक ट्रिप पे गया हुआ था। ये जो मैं ट्रिप पे गया था, इस बीच मेरा काफ़ी सारा काम पेंडिंग हो गया था। और जब मैं वहाँ से रिटर्न आया तो रिटर्न आने के बाद आपको ही पता है कंटिन्यू बारिश हुए ही जा रहा था। मतलब ऐसा हो गया था ना, जब से मैं इधर आया था, तब से हर दिन मैंने बारिश देखा था। लास्ट ये तीन दिन से अभी बारिश नहीं हो रहा है तो अभी हर जगह का पानी थोड़ा थोड़ा करके निकला है। तो आज मैं क्या कर रहा था, सुबह से उठकर ही अपना सारा काम निपटाया तो इसी सब में सारा दिन मेरा निकल गया। और अभी जाकर रात के आठ बजे मुझे टाइम मिला है ये वाले व्लॉग बनाने का। मैं तो ऐसा सोच लिया था कि आज कोई व्लॉग ही नहीं बनेगा मेरा। वैसे भी अब व्लॉग तो बन नहीं पाएगा। जो भी लोग एक प्रॉपर फ़ूड ब्लॉग या फिर ऐसा कुछ व्लॉग देखने के लिए आए हो तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है। मैं आज बस यहीं पे बैठकर वन टू वन आप लोगों से बात करने वाला हूँ और आप लोगों के क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूँ, जो आप में से कई लोगों ने मुझसे कई बार पूछा है। इनफैक्ट मैंने भी ये कहा था कि जब मेरा सब कुछ फाइनल हो जाएगा तो मैं खुद ही इसका आंसर दे दूँगा। वो सभी वीडियो के कमेंट्स में मैं कुछ ना कुछ कमेंट्स ऐसा देखता हूँ कि मोहित भाई आप घर वगैरह अभी कैसे लिए क्या क्या प्रोसेस है क्या क्या करना पड़ता है, आप थोड़ा सा बता देना ताकि हम लोग को भी हेल्प हो जाए। मैंने भी अपने किसी तो वीडियो में ये वाला बात बोला था कि जब मेरा घर वगैरह सब कुछ फाइनल हो जाएगा, उसके बाद मैं एक वीडियो बना दूँगा कि क्या क्या मुझे प्रॉब्लम्स आया क्या क्या मुझे करना पड़ा। वैसे अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे ना तो आपको इस टॉपिक पे हज़ारों वीडियो मिल जाएँगे कि क्या क्या बातों का ध्यान रखना है क्या क्या चीज़ करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे मैं अपना बात करूँगा, मैंने क्या क्या चीज़ देखा, मैंने क्या क्या चीज़ फील किया क्या क्या चीज़ एक्सपीरियंस करा तो वो सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना। आ, इतना तो बोल ही सकता हूँ थोड़ा बहुत तो आइडिया मिल ही जाएगा आपको। ये वीडियो मैं काफ़ी दिन से बनाना चाह रहा था लेकिन कुछ ना कुछ टॉपिक आ जा रहा था इसलिए नहीं बना पा रहा था। आज सोचा चलो कुछ है नहीं इसी के बारे में आप लोगों से बात कर लेता हूँ। तो सबसे पहले स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं। जब मैंने घर वगैरह देखना स्टार्ट किया था मैंने अपने जो घर वगैरह देखना स्टार्ट किया वो ट्वेंटी जनवरी से और मार्च में जाके क्या हुआ आपको ही पता है पूरा लॉकडाउन लग गया सब कुछ एकदम बंद। तो ये जो मेरा घर वगैरह देखना है सब कुछ रुक चुका था। फिर उसके बाद जब लॉकडाउन खुला तो वापस से ये सब जो घर वगैरह का खोज है जारी हो गया। कई बार काफ़ी सारे घर पसंद आए, लेकिन लोकेशन अच्छा नहीं लगा, जिसका लोकेशन अच्छा लगा, उसका घर अच्छा नहीं लगा तो इस टाइप का तो चलते ही रहा। और ये सब का भी थोड़ा फंडा होता है ना, साउथ फेसिंग तो क्या क्या ये सब तो मुझे कुछ पता ही नहीं था। ये मैंने अभी जब घर लिया तब मुझे पता चला कि साउथ फेसिंग बोलकर भी कुछ होता है या फिर और भी बहुत कुछ है जो धीरे धीरे थोड़ा बहुत आइडिया लगा। फिर ऐसे ही करते करते 2021 आ गया और मेरा घर का खोज जारी था। फिर उसके बाद काफ़ी दिन से ट्रैवलिंग वगैरह बंद था तो वापस से ट्रैवल करने लगा। जब मैं मनाली, गोवा, पता नहीं कहाँ कहाँ गया था मैं, वो सब ट्रैवल वगैरह करने लगा और वापस से जब वहाँ से आया तो फिर से लॉकडाउन लग गया था यहाँ पे। और ये जो लॉकडाउन लगा था ये उतना लंबा नहीं चला, कुछ महीने बाद वापस से खुल गया सब कुछ। लॉकडाउन खुलते ही मैंने और भी कई सारे जगह घर देखे। फाइनली जाके मुझे अपना घर पसंद आ गया, जिसको मैंने अभी ऑलरेडी फाइनल कर लिया है। और मैं वैसा भी कोई हाई फाई जगह पे घर नहीं देख रहा था, मुझे एक ऐसे जगह में घर चाहिए था ना जहाँ पे ये पानी वाला प्रॉब्लम ना हो, जो आप देखते हो मेरे एरिया में प्रॉब्लम हमेशा ही रहता है पानी का, और इलेक्ट्रिसिटी का तो क्या ही बताऊं मैं, ये तो आप देखते ही रहते होगे जो लोग मुझे बहुत पहले से फॉलो करते आ रहे हैं। तो ये सब चीज का मुझे ध्यान रखना था और कनेक्टिविटी भी थोड़ा अच्छा होना चाहिए था। एक्चुअली अभी हम लोग जहाँ रहते हैं ना, यहाँ पे क्या होता है बारिश वगैरह हो जाने से ना कनेक्टिविटी में बहुत प्रॉब्लम होता है। ऐसे तो क्या है कि चलो बस वगैरह मिल जाता है थोड़ा सा आगे जाकर, लेकिन बारिश में बहुत दिक्कत होता है। तो ये चीज मुझे माइंड में रख के घर देखना था। फिर फाइनली जो मैंने पसंद किया है उसका लोकेशन और कनेक्टिविटी दोनों ही मुझे अच्छा लगा। अब यहाँ पे मैंने अपना फ्लैट तो पसंद कर लिया, लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट काम लोन वाला। लोन वाले टॉपिक पे बात करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप भी अपना घर ले रहे हो, अगर आपके पास पूरा पैसा भी है ना, अगर आपके पास घर का पूरा पैसा भी है, फिर भी कुछ अमाउंट के लिए आपको बैंक से लोन लेना चाहिए। इसमें क्या होता है ना, अगर आप बैंक से लोन के लिए अप्लाई किए हो और जिस प्रॉपर्टी के लिए आपने लोन के लिए अप्लाई किया है, तो बैंक क्या करता है, उस प्रॉपर्टी को अच्छे से वेरीफाई करता है और सब कुछ ओके होता है तभी बैंक आपको लोन देगा। अगर कुछ भी गड़बड़ निकलेगा उसमें बैंक आपको लोन नहीं देगा। तो इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ चलो आपका जो प्रॉपर्टी है वो ओके है। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप घर ले रहे हो तो बैंक से थोड़ा भी अमाउंट आप लोन जरूर लेना। इसलिए मुझे भी अपने घर के लिए लोन चाहिए था, बट यहाँ पे सीन क्या है ना, मेरा प्रोफेशन एकदम अलग। मैं किसी भी बैंक से लोन के लिए बात करता था तो वो मेरा प्रोफेशन पूछते थे। फिर मैं जैसे ही अपने प्रोफेशन के बारे में बताता था, और मैंने जितने भी बैंक से लोन के लिए बात किया ना, तो सभी का यही रहता था कि इस टाइप का केस हमारे पास फर्स्ट टाइम आया है। देखो अगर आप एक सैलरी पर्सन हो ना तो आपको आराम से लोन मिल जाएगा। अब वो डिपेंड करता है कि आपको कितना का लोन चाहिए, बट उससे पहले जैसे ही आप लोन के लिए अप्लाई करते हो ना, तो बैंक वाले सबसे पहले आपसे लास्ट तीन साल का IT file मांगते हैं। फिर बैंक वाले आपका IT file check करने के बाद ही डिसाइड करते हैं कि आपको कितने का लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा। ऐसा जरूरी नहीं है कि आपने जितना अमाउंट बोला है बैंक आपको उतना ही देगा। आपका IT file bank अच्छे से देखने के बाद ही डिसाइड करेगा कि आपको कितने तक का लोन अमाउंट दिया जाएगा। फिर लोन अमाउंट सेंक्शन होने के बाद बैंक अपना काफी लंबा चौड़ा प्रोसेस बोलता है करने के लिए, वो आपको करना पड़ता है। जैसे कि जब मेरा लोन सेंक्शन हुआ था, मैं गया था बैंक, मतलब उस दिन मैंने इतना सारा साइन किया था ना, इससे पहले मैंने कभी भी इतना सारा सिग्नेचर एक साथ नहीं किया था। थक जाओगे साइन कर करके। अब बैंक लोन दे रहा है भाई तो आपको करना ही पड़ेगा ये चीज। फिर उसके बाद जो भी बैंक का प्रोसेस सब रहता है ना, वो आपको फॉलो करना पड़ता है। और ऐसा नहीं है कि जो लोन अमाउंट आपका सेंक्शन हुआ है वो आपके बैंक अकाउंट में मिलेगा। ये सारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद ही होता है रजिस्ट्री। फिर रजिस्ट्री होने के बाद मुझे मेरे फ्लैट का की मेरे हाथों में मिल गया, और उससे बड़ा खुशी का दिन मेरे लिए और क्या ही हो सकता है। लेकिन एक चीज मैंने देखा है ये लोन वाले चक्कर में, देखो कभी भी मैं ऐसे लोन वगैरह के चक्कर में नहीं पड़ा था। ऐसे मैंने एक दो सामान ईएमआई में लिया है, लेकिन ऐसे कभी बैंक वगैरह का चक्कर मुझे कभी नहीं लगा था। मैं आप लोगों को एक चीज ही बोलूंगा, अगर आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो ना, आपका जो सिविल स्कोर है ना वो अच्छा होना पड़ेगा। और आप किसी भी तरीके का चालाकी करने का या फिर फेक कुछ बनवाने का सोचोगे ना, आप उल्टा इसमें प्रॉब्लम में पड़ सकते हो। मैंने एक चीज देखा, मेरा सारा पेपर ओके था, सब कुछ ओके था, फिर भी मुझे ऐसा लगता था ना कभी कभी कि पता नहीं मेरा होगा या नहीं होगा, या फिर वो लोग डिनाई कर देंगे, जबकि मेरा सारा कागज ओके था, मेरा सिविल स्कोर अच्छा था, फिर भी मुझे थोड़ा बहुत टाइम लग ही गया। तो इसीलिए आप ट्राई करना आपका जो सिविल स्कोर हो वो अच्छा हो। अब सिविल स्कोर क्या होता है मैं आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। जैसे अगर आपने कोई ईएमआई में सामान लिया है, या फिर आप कोई क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो और आपने उसका जो पेमेंट है टाइम पे नहीं किया है, या फिर आपका जो ईएमआई है वो भी आप टाइम पे नहीं दे पा रहे हो, आपका चेक बाउंस हो जा रहा है। तो ये सबसे क्या होता है, आपका जो क्रेडिट स्कोर होता है ना, उस पर फ़र्क पड़ता है। बाकी बस यही सब प्रोसेस होता है और मेरे जैसे आप में से भी काफ़ी लोग होंगे जो अपना घर लेने का सोच रहे हैं और उनको थोड़ा कंफ्यूजन है। जैसे मुझे एक टाइम में होता था कि भाई पता नहीं क्या करना होगा, कहाँ जाकर बात करना होगा, ये सब प्रोसेस कैसे आगे बढ़ेगा, ये सब क्वेश्चन आज से चार या पाँच महीना पहले तक मुझे भी था। आपको अगर लोन लेना है तो आईटी फ़ाइल मस्ट है आपका। ये सुनने में आपको बहुत लेंदी लग रहा होगा, लेकिन वैसा लेंदी प्रोसेस होता नहीं है, एकदम आराम से ही होता है। एक बार आप इसमें लग जाओगे ना तो टाइम ऐसे ही निकल जाएगा और फाइनली आपके हाथ में भी आपके घर का चाबी होगा। थोड़ा दिक्कत होता है, हर अच्छे काम के लिए थोड़ा तो दिक्कत होता ही है, लेकिन एट द एंड सब कुछ ठीक हो जाता है। मैंने एक चीज़ देखा है। वैसे अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट कर देना, मैं ट्राई करूँगा आपका रिप्लाई करने का। और जाते जाते मैं आप लोगों को गुड लक बोलूँगा, जो भी अपना घर लेने का सोच रहे हैं या फिर देख रहे हैं या फिर उनका भी एक ड्रीम है घर लेना, मैं भगवान से बस यही प्रे करूँगा कि आपका भी जो ड्रीम है वो पूरा हो। और मैं आप लोग को एक बात बता रहा हूँ ना, अपने मेहनत के, अपने कमाई का अपना घर होगा ना, उससे बड़ा सुकून और उससे बड़ा खुशी कुछ भी नहीं है। और आपको उस टाइम खुद पे भी बहुत ज़्यादा प्राउड होगा। अगर ये वीडियो आप लोग यहाँ तक देख रहे हो ना तो वीडियो को लाइक कर देना और अभी तक इस फैमिली से नहीं जुड़े हो, ये जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है इसको क्लिक करके बन जाना इस फैमिली का हिस्सा। तो एक काम करते हैं, ये वाले वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।